बस सुबह एक कटोरी खा लीजिए और पूरा दिन आपको ना भूख लगेगी, ना प्यास लगेगी। इसको मैं व्रत में बना रही हूँ, आप चाहें तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। बड़ों से लेकर बच्चे तक इसको चट कर जाएँगे, बहुत ही टेस्टी चीज़ें हैं इसमें और बहुत ही हेल्दी चीज़ों का यूज़ किया है। तो बस एक कटोरी आप खाइए और पूरा दिन आपका पेट भरा भरा सा फील करेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं Poonam Poonam kitchen and blog में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो अभी नवरात्रि स्टार्ट हो रहे हैं तो इस रेसिपी को फटाफट से बनाइए, एंजॉय करिए। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है, इसको हाफ़ बाउल ले लिया है। तो ये देखिए, ये नॉर्मल साबूदाना है जो मीडियम साइज़ का आता है, बस वही साबूदाना लिया है। वैसे एक छोटा भी आता है और एक इससे भी बड़ा आता है। तो जो बड़ा वाला होता है उसको हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मीडियम साइज़ वाला हमने ले लिया हाफ़ बाउल। अब इसको वॉश कर लेते हैं। तो एक भगोने में मैंने पानी लिया है और एक छन्नी से रख दिया है। जो छन्नी में रखने से क्या होगा, साबूदाना हमारा फैलेगा नहीं कहीं भी। और बस हाथों से रगड़ रगड़ के इसको दो तीन बार के पानी में अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, जिससे कि इसकी जो डस्ट है, अरारोट है, वो निकल जाए। क्योंकि हम फास्ट के लिए बना रहे हैं तो अच्छे से क्लीन होना हमारा साबूदाना ज़रूरी है। साबूदाना अच्छे से साफ़ हो गया है देखिए, तो और जो पानी है देखिए कितना वाइटिश सा हो गया है। तो बस इसको पानी को फेंक देते हैं, साबूदाना को अलग रख लेते हैं। इसको एक बोल के ऊपर रख दीजिएगा, जिससे कि जो एक्स्ट्रा पानी निकले ना तो कहीं बह के ना जाए, इसलिए मैंने इसको बोल के ऊपर रख दिया है। अब इसको साइड में रखते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक आलू मीडियम साइज़ का लिया है, पानी में उसको छील कर डाल दिया था। बाहर रखेंगे तो काला पड़ जाता है ना, तो बस हमने उसको पानी में डाल दिया है। बस इसको चॉप कर लेंगे, जिस भी साइज़ में आपको चॉप करना है तो आप चॉप कर लीजिएगा। ये देखिए छोटे छोटे पीसेस में मैंने इसको कट कर लिया। आप अगर आलू का यूज़ यहाँ पर नहीं करना चाहते हैं तो स्वीट पोटैटो आता है, शकरकंद आती है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी होता है। तो कुछ लोगों को आलू नहीं पसंद होती है तो वो स्किप कर सकते हैं और शकरकंद का यूज़ करिएगा। बताइएगा शकरकंद का यूज़ किया तो कैसा लगा, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं यहाँ पे आलू का ही यूज़ कर रही हूँ, इनको पीसेस में कट कर लिया है और इसको भी हमने पानी में ही डाल दिया है। पानी में डालने से आलू का कलर चेंज नहीं होगा। बस अब एक कढ़ाई रखते हैं गैस के ऊपर, गैस का फ्लेम ऑन कर दीजिएगा। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे और ये देखिए घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो यहाँ पर हम डालेंगे मूंगफली। तो हाफ कप हमने यहाँ पे साबूदाना लिया था, हाफ कप ही यहाँ पे मूंगफली का यूज़ कर रहे हैं। मूंगफली को यहाँ पे स्लो फ्लेम पे मैंने रोस्ट किया है। ये अच्छे से देखिए कड़क आवाज़ आने लगी है। तो बस इतना ही हमें इसे रोस्ट करना है। अब जो आलू रखी हैं हमने कट करके उसको भी ऐड कर देते हैं। स्लो फ्लेम पे इसे भी हमें भूनना है और तब तक भूनना है जब तक कि ये थोड़ा सा कुक ना हो जाए, अच्छे से कुक हो जाए। जब काटे ना स्पून से तो कटने लगे। तो बस इसको हमें तीन चार मिनट इसी तरीके से लगातार चलाते हुए भूनना है।
तीन चार मिनट लगातार चलाते हुए हमने इसको भूना है। अब इसमें ऐड कर देंगे मखाने। तो ये मैंने हाफ़ कप मखाने लिए हैं, दस से बारह भी मान लीजिएगा। तो इन मखानों को भी इसी के साथ में रोस्ट करना है और यहाँ पे कुछ मैंने दस बारह काजू लिए हैं। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं और फास्ट में आप खाएँगे तो इसी से ही हमें फील होगा कि हमारा पेट भरा भरा सा है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम भूनेंगे और जो आलू है ना, आलू भी इन्हीं के साथ में अभी पकेंगे और पकते पकते ही जैसे ये क्रंच आएगा इनमें तो ये आलू भी हमारा उन्हीं के साथ में ही पक जाएगा। तो बस गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखना है कि हमें स्लो रखना है। अगर आपने ज़रा सा भी हाई करके पकाया तो ये जलने लगेगा, मूंगफली जो है, काजू है, ये जलने लगेगा। तो यहाँ पे स्लो फ्लेम पे ही ये पकाते हैं, लिड लगा देते हैं। लिड लगाने से कुकिंग प्रोसेस हमारी जल्दी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने लिड लगा दिया है और स्लो फ्लेम पे इसको ढककर रख दिया है। दस मिनट तक इसको ढककर कुक किया है, अब खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे से क्रिस्प भी हो गई हैं और कुक भी हो गई हैं। जो आलू हैं इनमें हल्की हल्की चित्तियाँ बनना स्टार्ट हो गई हैं, आप देख सकते हैं। तो बस यहाँ पर ये आलू हमारे पक गए हैं और जो हमारी मूंगफली है, काजू है, मखाने हैं, उनमें क्रंच बहुत अच्छा आ गया है। तो बस इतना ही हमें इन्हें पकाना है। अब इसमें ऐड कर देंगे करी पत्ते। तो यहाँ पे फ्रेश करी पत्ते हैं, अगर आपको टेस्ट पसंद है तो आप ऐड करिएगा। और यहाँ पे हाफ़ स्पून कुटी हुई काली मिर्च है, फ्रेश काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने अभी अभी इसको जस्ट कूट के इसमें ऐड कर दिया है। तो जो करी पत्ते हैं इनको बाद में ऐड इसलिए किया है कि इनका कलर बहुत अच्छा सा निखर के आए हमारी रेसिपी में। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी करी पत्ते का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। बस थोड़ा सा भूनना है हमें, बहुत देर के लिए नहीं भूनना है। अब इसमें ऐड कर देंगे साबूदाना जो कि हमने धुल कर रखा हुआ था। साथ ही साथ इसमें ऐड कर देंगे सेंधा नमक जो कि व्रत में खाया जाता है। आप नॉर्मल डेज में बना रहे हैं तो नॉर्मल नमक इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेंधा नमक, रॉ रॉक सॉल्ट जो होता है ना, वही ऐड कर दिया है। और चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जो साबूदाना है थोड़ा सा हमें भून लेना है इसी के साथ में। यहाँ पर मैंने इसको दो मिनट के लगभग स्लो फ्लेम पे भून लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे वाटर। तो हमने हाफ जो कटोरी लिया था साबूदाना, उसी से तीन कटोरी हम यहाँ पर पानी डालेंगे। इतना पानी इसमें सफिशियंट है, पानी कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा अगर है तो थोड़ा सा उसको सुखाया जा सकता है। तो यहाँ पे तीन कटोरी मैंने भर भर के सेम कटोरी से पानी इसमें डाल दिया है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस नाश्ते को आप कभी भी व्रत में बनाइए या ऐसे बनाइए, बहुत टेस्टी होता है। तो अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे बिल्कुल फ्रेश सा फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पे ग्रीन चटनी जो कि व्रत में बनाते हैं ना, बस वही मैंने ग्रीन चटनी इसमें ऐड कर दी है। पुदीने और धनिया की चटनी बनाते हैं। रेसिपी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा, मैंने दो तरीके की ग्रीन चटनी बनाना बताया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ग्रीन चटनी नहीं है तो आप पुदीने की पत्तियाँ और धनिया पत्ते को भी इसमें डाल सकते हैं क्रश करके।
और एक मिर्च हरी डाल दी है, मैंने लास्ट में ही डाला है उसको भी। यहाँ पे एक टमाटर है, रफली चॉप किया थोड़ा सा बड़े पीसेस में। अगर टमाटर आपको बड़े पीसेस में नहीं पसंद है तो आप उसकी ग्रेवी बना के डाल सकते हैं, छोटे छोटे चंक्स में काट करके, जैसे बिल्कुल बारी बारी चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। और अगर टमाटर आपको नहीं पसंद है तो भी मैं आपको ऑप्शन बता रही हूँ, आप टमाटर को पूरी तरीके से स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए लिड लगा दिया है, अब इसमें बॉयल आने देते हैं, पकने देते हैं इसको। हाई फ्लेम पर अच्छे से एक बार बॉयल आ जाने दीजिएगा। जब बॉयल आ जाए तो फिर इसको ओपन कर देना है हमें। तो यहाँ पे देखिए जो पानी है उसमें अच्छा सा बॉयल आ गया है और कलर देखिए कितना वाव सुपर कलर आ गया है हमारी रेसिपी का। तो अभी यहाँ पे साबूदाना कच्चा है तो हमें अभी इसको और भी कुक करना है। तो अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे और अब हमें गैस का फ्लेम स्लो कर देना है। स्लो फ्लेम पे अब हमें इसे कुक करना है पाँच मिनट के लिए। तो ये सभी चीज़ें अच्छे से जब मिक्स कर दिया तो लिड लगा देंगे। लिड लगाकर हमें इसे पाँच मिनट और कुक करना है स्लो फ्लेम पर। अब हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है और इतनी देर में हमारा साबूदाना अच्छे से कुक हो जाएगा। तो अब यहाँ देखिए पाँच मिनट हो गया है और यहाँ पे देखिए साबूदाना भी कुक हो गया है। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो रही हैं, लेकिन अभी लिक्विड थोड़ा सा ज़्यादा है, इसमें पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा है, तो इसे हमें खुला करके अब पकाना है, अब ढकना नहीं है। तो अब देखिए इसमें आलू जो डाले थे हमने कितने अच्छे से कुक हो गए हैं, मैं आपको काट के दिखा रही हूँ। ये देखिए तो आलू भी अच्छे से कुक हो गए हैं, साबूदाना भी अच्छे से कुक हो गया है और ये जो है बिल्कुल सूप की तरीके से रहेगा, पतला थोड़ा सा हमें रखना है इसे, लेकिन अभी इसे खुला करके थोड़ा सा पकाएंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा तो ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। दो मिनट इसको ओपन करके पकाया और ये देखिए कितना अच्छा सा टेक्सचर आ गया है। बस इसको हरे धनिया ऊपर डाल देते हैं। अगर आप व्रत में खाते हैं तो हरा धनिया डालिएगा। और यहाँ पे जो भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं, अगर इनमें से कुछ भी आप नहीं खाते हैं व्रत में तो आप स्किप कर दीजिएगा और बिना उसके भी आप उसी तरीके से बनाइएगा। अब इसमें अच्छा सा खट्टा सा फ्लेवर देने के लिए आधा नींबू का रस इसमें डाल देंगे। टमाटर मैंने बोला था ना उस टाइम पे कि आप स्किप करें, तो टमाटर स्किप करके आप लेमन ही डाल दीजिएगा, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये देखिए इसकी थिकनेस भी बहुत ही परफेक्ट है, ऐसा ही हमें बनाकर इसको रेडी करना है। बिल्कुल सूप की तरीके से गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे और आप जब भी खाइएगा इसको गर्मा गर्म खाइएगा, वाओ सुपर लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और थोड़ा सा हैवी नाश्ता है, व्रत के लिए तो परफेक्ट रेसिपी है। लेकिन आप इसको वेट लॉस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं ना, तो इस रेसिपी को आप खाइए, क्योंकि इसको खाने से भूख जल्दी लगती नहीं है। तो आप एक बार खाएंगे तो आपको बार बार खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर वाइज भी लग रहा है और टेस्टी हेल्दी तो है ही ये नाश्ता हमारा। तो आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
और आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो पास में जो बेल आइकन होता है ना उसको ज़रूर प्रेस कर दिया करिए, क्योंकि आप बहुत सारे लोग बोल रहे हैं उनके पास नोटिफिकेशन नहीं जाता है, तो आप बेल प्रेस करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी मेरे वीडियोस की। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये जो नाश्ता है अपना एक बोल में सर्व कर लिया है और टेक्सचर से ही पता चल रहा है कि बहुत ही गजब का नाश्ता बनकर रेडी हुआ है। बनाने में भी टाइम नहीं लगता है, ना आपको साबूदाना सोक करना है और ना ही किसी चीज़ की पहले से प्रिपरेशन करनी है। आज की ये हेल्दी और यमी रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मुझे मोटिवेट करिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.